Bollywood actor Sushant Singh Rajput जिनके निधन को बीते एक साल से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है और ऐसे में सुशांत सिंह राजपूत को लेकर कई खबरें सामने आई। सुशांत सिंह राजपूत मामले पर अभी भी सीबीआई की जांच चल रही है और ऐसे में कई सारी खबरें सुशांत से लेकर फिर से वायरल हो रही है। अब खबर आई है सुशांत सिंह राजपूत की ऑन स्क्रीन मां को लेकर। जी हाँ, सुशांत सिंह राजपूत जिन्होंने पवित्र रिश्ता से अपने सीरियल की, अपने करियर की शुरुआत की थी, तो वही सुशांत सिंह राजपूत की मां के किरदार में नजर आई थी उषा नंदकर्णी। बता दें कि उषा नंदकर्णी ने खुद अब सुशांत सिंह राजपूत के निधन पर सवाल उठाए हैं और सुशांत सिंह राजपूत के निधन पर सवाल उठाते हुए उन्होंने क्या क्या पूछा है तो चलिए बताते हैं आपको।
जहां पर उन्होंने कहा कि साल हो गया लेकिन सुशांत सिंह राजपूत पर सिर्फ बातें हो रही है। कोई कहता है कि सुशांत के साथ किसी ने साजिश की तो कोई कहता है कि ये सुशांत के फैसले से सुशांत की जान गई, लेकिन सब सिर्फ बोल रहे हैं, लेकिन फैसला अभी तक सामने नहीं आया कि आखिर सुशांत के साथ 14 जून को हुआ क्या था। जहां पर खुद सुशांत की ऑन स्क्रीन मां ने ये बात कह दी कि मैं जानती हूं कि सुशांत के साथ जो हुआ है 14 जून को, वो सुशांत का फैसला नहीं बल्कि उसके साथ साजिश हुई है और साजिश के तहत ही सुशांत सिंह राजपूत को इस तरीके से सामने पेश किया गया कि मानो लोगों को देखने पर यही लगे कि सुशांत ने अपने हाथों से अपनी जिंदगी खत्म की है। लेकिन यहाँ पर पहले सुशांत की जान ली गई और उसके बाद सुशांत के साथ ऐसा सीन क्रिएट कर कर सुशांत को ऐसे रख दिया जैसे मानो ये लगे कि उसने अपने हाथों से ही अपनी जान दी है। जहां पर उन्होंने ये भी कहा कि लोगों को क्या लगता है मैं नहीं जानती, लेकिन मुझे ये लगता है कि सुशांत के साथ साजिश हुई है और साजिश के तहत ही सुशांत सिंह राजपूत की इस साजिश को अंजाम दिया गया है, क्योंकि सुशांत काफ़ी मेहनती था, काफ़ी ब्राइट फ्यूचर रखने वाला शख्स था, काफ़ी अच्छा इंसान था, काफ़ी इंटेलिजेंट था, काफ़ी पढ़ा लिखा था और इसी के चलते लोगों ने उसके साथ साजिश रची। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कहा कि सुशांत के निधन को एक साल हो चुका है, लेकिन अब धीरे धीरे सुशांत को लेकर बातें होना कम हो रही है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर सुशांत के बाद कुछ ना कुछ ऐसा मुद्दा यहाँ पर खड़ा कर दिया जाता है कि लोग सुशांत को से हटकर दूसरे मुद्दे पर बातें करना शुरू कर देते हैं और यही वजह है कि सुशांत के मामले पर अब कम आवाज़ें उठ रही है। लेकिन मैं यही चाहती हूँ कि सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ मिले और सुशांत सिंह राजपूत के साथ साजिश हुई है ये 101% श्योर है। next9life से रोशनी की रिपोर्ट।